मूविंग फॉरवर्ड स्टूडेंट्स, हम थॉरली डिस्कस करते हैं the sulphur analogues of alcohols, यानी कि जो Alcohols जैसे नज़र आते हैं। Sulphur analogues of alcohols are called as thiols, यानी कि इसमें जो ऑक्सीजन एटम होता है Alcohols का, उसको अगर हम रिप्लेस कर दें सल्फर के साथ तो हम उसको थायोल बोलेंगे। इसके लिए भी स्टूडेंट्स पर्टिकुलर आपका नॉमेनक्लेचर होता है। नॉमेनक्लेचर में स्टूडेंट्स अगर मैं बात करूँ मेथनॉल की, मेथनॉल के ऑक्सीजन को मैं रिप्लेस कर दूँ सल्फर के साथ, तो स्टूडेंट्स इसको मैं बोलूँगी थायोमेथेनॉल। बिल्कुल इसी तरह स्टूडेंट्स कोई और हम ले लेते हैं, फॉर एग्जांपल इथेनॉल ले लेते हैं, C H two O H, उसके ऑक्सीजन को मैंने रिप्लेस किया सल्फर के साथ, C H three C H two S H, तो इसको हम बोलेंगे थायो इथेनॉल। उसके अलावा स्टूडेंट्स ये तो हो गया बेसिक नॉमेनक्लेचर, हम इतना ही स्टडी करेंगे। स्टूडेंट्स इसके अलावा आप इसके लिए टर्मिनोलॉजी में यूज़ कर सकते हैं मारकैप्टन। मारकैप्टन भी स्टूडेंट्स इसके लिए यूज़ किया जाता है, मारकैप्टन नॉमेनक्लेचर में यूज़ किया जाता है, लेकिन ज़्यादातर स्टूडेंट्स आप थायोल या थायो इथेनॉल और थायोमेथेनॉल ही यूज़ कर रहे होते हैं इसके नॉमेनक्लेचर के अंदर, जो कि स्टूडेंट्स हमारा आउट ऑफ सिलेबस है। देन स्टूडेंट्स हम आगे इसकी डिस्कस करते हैं physical properties. Students hydrogen bonding इसमें एग्जिस्ट करती है, बिल्कुल वैसे ही जैसे Alcohols के अंदर एग्जिस्ट करती है, लेकिन स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि इसकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो इससे एसोसिएटेड होती है वो वीक होती है as compare to that of alcohols. उसके अलावा students boiling points, boiling points इनके स्टूडेंट्स alcohol से थोड़े से कम होते हैं, लेकिन स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि इनके अल्केन से ज़्यादा होते हैं बॉइलिंग पॉइंट्स। उसके अलावा स्टूडेंट्स स्ट्रक्चर इसका बिल्कुल वैसे ही है जैसे alcohol का होता है। स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि ये आपके पास इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सल्फर की कम होती है as compare to that of oxygen, तो एज अ रिजल्ट होता है ये कि इसकी इन बॉन्ड्स की जो पोलैरिटी होती है वो कम होती है, यानी कि आपके पास जो कार्बन सल्फर बॉन्ड है and then sulphur hydrogen bond है, इसकी बॉन्ड पोलैरिटी कम होगी as compare to that of carbon oxygen and oxygen hydrogen bond. उसके अलावा स्टूडेंट्स इसका जो आपके पास बॉन्ड लेंथ है, bond length of sulphur hydrogen bond वो ज़्यादा होती है as compare to that of oxygen hydrogen. क्यों? क्योंकि साइज सल्फर का बड़ा है as compare to that of oxygen. उसके अलावा स्टूडेंट्स आपने पोलैरिटी के बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर लिया। स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि थायोल्स ज़्यादा एसिडिक होते हैं as compare to that of alcohols. Students जो पी के ए वैल्यूज एसोसिएटेड होती हैं आपके पास थायोल्स के लिए वो होती हैं अबाउट टेन, और Alcohols के लिए जो पी के ए वैल्यूज़ जिनसे हम डील कर रहे होते हैं वो सिक्सटीन टू नाइनटीन होती हैं, जिसका मतलब स्टूडेंट्स जितनी ज़्यादा आपकी पी के ए वैल्यूज़ कम होती हैं उतना ज़्यादा आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड जिससे या कोई भी कंपाउंड जिससे आप डील कर रहे हैं वो ज़्यादा एसिडिक होता है। पी के ए वैल्यू क्योंकि स्टूडेंट्स थायोल की कम होती हैं as compare to that of alcohol, तो ये ज़्यादा एसिडिक होते हैं। उसके अलावा स्टूडेंट्स ये ज़्यादा न्यूक्लियोफिलिक होते हैं, और ये न्यूक्लियोफिलिक इतने होते हैं कि आप इनको अल्कोक्साइड आयन से भी रिलेट कर सकते हैं इनकी न्यूक्लियोफिलिसिटी को, यानी कि इनके ऊपर जो नेगेटिव चार्ज होता है।
अल्कोक्साइड आयन से आप इनको कंपेयर कर सकते हैं। उसके अलावा स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि आपके पास जो एस एच बॉन्ड है it is readily oxidise to S O system, यानी कि इनकी जब हम ऑक्सीडेशन रिएक्शन करते हैं तो थायोल्स आपके पास सल्फर ऑक्सीजन सिस्टम्स में कन्वर्ट हो जाते हैं as compare to that of carbon oxygen system, यानी कि कार्बन ऑक्सीजन सिस्टम में कन्वर्ट होने की टेंडेंसी इनकी इतनी नहीं होती ऑक्सीडाइज होने की, ये कन्वर्ट होते हैं सल्फर ऑक्सीजन सिस्टम्स के अंदर। उसके अलावा स्टूडेंट्स एक टर्मिनोलॉजी आपने डिस्कस की होगी जिसको हम प्रोटीन्स के अंदर आपने अपने बायोलॉजी के बुक में डिस्कस किया होगा, जिनको हम कहते हैं डाइसल्फाइड बॉन्ड्स, डाइसल्फाइड ब्रिजेस या डाइसल्फाइड्स। आपके पास इनकी एग्जिस्टेंस एक पोटेंशियल इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है आपके प्रोटीन का स्ट्रक्चर डिफाइन करने में। आपने स्टूडेंट्स प्रोटीन के प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी और क्वाटनरी स्ट्रक्चर्स पढ़े होंगे, उसके अंदर डाइसल्फाइड बॉन्ड्स या डाइसल्फाइड ब्रिजेस जो हैं वो एग्जिस्ट करते हैं, यानी कि इनका बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस है। तो ये तो हो गया स्टूडेंट्स, हमने डिस्कस किया physical and chemical properties of thiols, हमने डिस्कस किया उनका स्ट्रक्चर कैसे डिफरेंट है from that of hydroxyl groups, alcohols के साथ ये कैसे रिलेट करते हैं। मूविंग फॉरवर्ड हम थॉरली डिस्कस करते हैं कि फिनोल्स क्या होते हैं, इनकी प्रिपरेशंस और रिएक्शंस को डिस्कस करते हैं one by one. Thank you.